Welcome to NEXT EXAM. आज है 12 सितंबर 2024 और 12 सितंबर 2024 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय वन शहीद दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 11 सितंबर को राष्ट्रीय वन शहीद दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। भारत में हर साल 11 सितंबर को ये राष्ट्रीय वन शहीद दिवस मनाया जाता है। ये दिन उन बहादुर वन कर्मियों और पर्यावरण संरक्षकों की याद में मनाया जाता है जिन्होंने वन और वन्य जीवों की रक्षा में अपने प्राणों तक को कुर्बान कर दिया। तो ऐसे लोगों को याद करने के लिए ये मनाया जाता है और वन संरक्षण के बारे में जागरूकता बढ़ाना इसका मेन पर्पज है। तो ये ध्यान रखना, भारत में 11 सितंबर को राष्ट्रीय वन शहीद दिवस मनाया जाता है। अच्छा, सितंबर में अभी तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, एक बार मैं आपको रिवाइज कराता हूं। 1 सितंबर को इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का 7वां स्थापना दिवस मनाया गया। 2 सितंबर को विश्व नारियल दिवस मनाया गया। 3 सितंबर को गगनचुंबी इमारत दिवस मनाया गया। 5 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस मनाया गया। 6 सितंबर को राष्ट्रीय पुस्तक वाचन दिवस मनाया गया। या मैंने आपको बताया था, अगर ये एक शब्द यहां से हटा दो, राष्ट्रीय वाचन दिवस अगर आपसे पूछ ले तो 19 जून आंसर हो जाएगा। और अगर आपसे पूछता है कि राष्ट्रीय पुस्तक वाचन दिवस कब मनाया जाता है तो 6 सितंबर। अच्छा, 7 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय गिद्ध जागरूकता दिवस, अंतर्राष्ट्रीय पुलिस सहयोग दिवस और विश्व भौतिक चिकित्सा दिवस मनाया गया। 8 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया गया और 10 सितंबर को विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस मनाया गया। तो सितंबर में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखना है। और मैं आपको बोलता हूं, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसकी आत्मकथा 5 डिकेड्स इन पॉलिटिक्स का विमोचन हुआ? तो ये कांग्रेस के नेता हैं सुशील कुमार शिंदे।
इनकी आत्मकथा है फाइव डिकेड्स इन पॉलिटिक्स, इसका अभी विमोचन हुआ है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। और इसका विमोचन किया है कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने, और विमोचन पर दिग्विजय सिंह भी वरिष्ठ नेता के रूप में उपस्थित रहे। तो किसकी आत्मकथा है ये? सुशील कुमार शिंदे की। क्या नाम है? फाइव डिकेड्स इन पॉलिटिक्स। अच्छा, अभी a journey from black gold to white gold नामक पुस्तक कुलदीप गुप्ता ने लिखी। तरुण चुग के द्वारा लिखित पुस्तक Modi's governance triumph reshaping India's path to prosperity का विमोचन हुआ। प्रधानमंत्री मोदी ने परिमल नाथवानी के द्वारा एशियाई शेरों पर लिखी पुस्तक काल ऑफ द गिर का विमोचन किया। सुदीप सेन गुप्ता ने अपना संस्मरण breaking rocks and barriers memories of a geologist and mountaineer जारी किया और दुब्बरी सुब्बा राव ने जस्ट अ मार्सिनरी नाम से अपना संस्मरण लॉन्च किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में पांच नए पॉक्सो फास्ट ट्रैक कोर्ट स्थापित किए जाएंगे? इनमें क्या होगा, जो पॉक्सो से रिलेटेड मामले हैं उनका फास्ट ट्रैक ट्रायल चलेगा। तो ये पांच नए फास्ट ट्रैक कोर्ट पश्चिम बंगाल में स्थापित किए जाएंगे। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये जो टर्म लिखा है पॉक्सो, इसकी फुल फॉर्म पता है क्या है? Protection of children from sexual offences. क्या है? Protection of children from sexual offences. ये जो पॉक्सो एक्ट है ये 14 नवंबर सन 2012 को आया था। इसमें क्या है, अगर 18 साल से कम उम्र की बच्चियों के साथ अगर यौन शोषण होता है तो उसके लिए नियम बनाए गए थे। जैसे न्यूनतम तीन साल की सजा है और अधिकतम उम्र कैद की सजा है इसमें। और अगर कोई व्यक्ति 12 साल से कम उम्र की बालिका के साथ दुष्कर्म करता है तो उसे मौत की सजा हो सकती है। और इस कानून के तहत नाबालिग बच्चे के साथ यौन शोषण जैसे अपराध करने वाले को जमानत नहीं दी जा सकती। ये इसमें कुछ प्रावधान किए हैं पॉक्सो एक्ट में। तो ये याद रखना कि पॉक्सो एक्ट कब आया था, 14 नवंबर 2012 को। अब पॉक्सो एक्ट के तहत फास्ट ट्रैक कोर्ट, पांच नए फास्ट ट्रैक कोर्ट पश्चिम बंगाल में स्थापित किए जाएंगे। तो मैप में देखो, ये है पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल की कैपिटल क्या है? कोलकाता। पश्चिम बंगाल की चीफ मिनिस्टर हैं ममता बनर्जी और पश्चिम बंगाल के गवर्नर कौन है? सीवी आनंदा बोस। अच्छा, आईपीएस राजीव कुमार को पश्चिम बंगाल का फिर से डीजीपी नियुक्त किया गया। अभी जब लोकसभा चुनाव हुए थे उस टाइम इनको डीजीपी के पद से हटा दिया गया था, लेकिन अब फिर से राजीव कुमार को पश्चिम बंगाल का डीजीपी अपॉइंट किया गया। कलकत्ता हाईकोर्ट ने ट्रांसजेंडर के लिए एक प्रतिशत नौकरी आरक्षण का आदेश दिया। पश्चिम बंगाल ने पोइला बैसाख को अपना राज्य दिवस और बांग्लार माटी बांग्लार जल को राजकीय गीत घोषित किया। पश्चिम बंगाल के सुंदरबन शहर जलपाईगुड़ी जिले के कालानूनिया चावल और कादियाल साड़ियों को जीआई टैग मिला है। ग्यारहवां बांग्लादेश पुस्तक मेला ये कोलकाता में हुआ और पश्चिम बंगाल के ब्रांड एम्बेसडर सौरभ गांगुली बने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे एनसीआर के लिए CAQM का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? तो ये राजेश वर्मा को नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं राजेश वर्मा और इन्हीं के एनसीआर के लिए CAQM यानी कि commission for air quality management का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अच्छा, संसदीय राजभाषा समिति का अध्यक्ष फिर से अमित शाह को चुना गया। विनय गोयल को राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के लिए राज्य मिशन निदेशक नियुक्त किया गया। अरुण गोयल को क्रोएशिया में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। तुहिन कांत पांडे को वित्त सचिव नियुक्त किया गया। बीसीसीआई ने अजय रात्रा को पुरुष क्रिकेट टीम का चयनकर्ता नियुक्त किया। फिलिप्स ने भारतीय उपमहाद्वीप बाजार हेतु भरत शेष को अपना प्रबंध निदेशक नियुक्त किया और उत्तर प्रदेश महिला आयोग का अध्यक्ष बबीता चौहान को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2024 के सर्वश्रेष्ठ देशों की रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा? तो एक US news and world report जारी हुई है, इसने 2024 के सर्वश्रेष्ठ देशों की रैंकिंग जारी की है। इसमें फिर से स्विट्जरलैंड टॉप पर रहा है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। स्विट्जरलैंड फर्स्ट पे है, जापान सेकंड पे है और यूनाइटेड स्टेट थर्ड पे है। तो ये टॉप थ्री आपको याद रखने हैं। अब स्विट्जरलैंड टॉप पे है तो मैप में आपने कभी ध्यान से स्विट्जरलैंड को देखा है? ये देखो, ये है मैप में स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड की कैपिटल क्या है? बर्न। स्विट्जरलैंड की करेंसी क्या है? स्विस फ्रैंक। और स्विट्जरलैंड में जो गवर्नमेंट है वो फेडरल गवर्नमेंट है। तो इस गवर्नमेंट के प्रेसिडेंट कौन है? वियोला अमहर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन विश्व का दूसरा सबसे बड़ा 5G स्मार्टफोन बाजार बना है? तो अब अपना देश भारत विश्व का दूसरा सबसे बड़ा 5G स्मार्टफोन बाजार बन गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इंडिया ने अमेरिका को पीछे छोड़ा है। विश्व का सबसे बड़ा 5G स्मार्टफोन का बाजार चाइना है, यानी कि चाइना पहले नंबर पे है और अब अपना देश भारत दूसरे नंबर पे पहुंच गया है। अब भारत, तो ये है मैप में अपना देश भारत। भारत रूसी तेल के सबसे बड़े आयातक के रूप में चीन से आगे निकला है। मोर्ने मोर्कल टीम इंडिया के बॉलिंग कोच बने हैं। भारत ने डेंगू वैक्सीन डेंगियाल के तीसरे चरण का परीक्षण शुरू किया है। भारत ने CAVA यानी कि सेंट्रल एशियन वॉलीबॉल एसोसिएशन महिला वॉलीबॉल राष्ट्र लीग का दूसरा खिताब जीता है। बिम्स्टेक बिजनेस शिखर सम्मेलन की मेजबानी भारत ने की। भारत ने तीसरे voice of the global south शिखर सम्मेलन की मेजबानी की और WHO ने वैश्विक पारंपरिक चिकित्सा केंद्र हेतु भारत के साथ समझौता किया। और एक फैक्ट मैं आपको हमेशा हर बार बताता हूं, अपना देश भारत दुनिया का सबसे बड़ा मिल्क प्रोड्यूसर बन गया है। ये चीज़ें आपको भी इतनी ही आसानी से याद हो जाएंगी, लेकिन सिर्फ इतना करना है कि मॉर्निंग में बिस्तर छोड़ने से पहले ये वीडियो देखने की आपको हैबिट बनानी है। इस वीडियो को आप मॉर्निंग में बिस्तर छोड़ने से पहले देखने की हैबिट बना लो, आपको कोई भी Current Affairs की एक्स्ट्रा बुक नहीं पढ़नी पड़ेगी, ना कोई मैगजीन पढ़नी पड़ेगी। और ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि किसी भी EXAM में आपका Current Affairs का एक सिंगल क्वेश्चन गलत नहीं होगा। बस इतनी सी हैबिट आपको डेवलप करनी है। और वीडियो देखने के बाद आप इसे मिनिमम तीन ऐसे लोगों के साथ शेयर करो जो आपके सेम EXAM की तैयारी कर रहे हैं, जिससे कि जब भी आपकी उनसे बात हो तो किसी टॉपिक पे आप उनके साथ डिस्कस कर पाओ। मिनिमम तीन ऐसे जो आपके कांटेक्ट में लोग हों जो सेम आपके EXAM की तैयारी कर रहे हैं, उन तक इस वीडियो को आप डेली शेयर करो और जब भी उनसे बात करो तो किसी न किसी टॉपिक पे या किसी न किसी क्वेश्चन पे डिस्कशन करो, फिर आप कभी Current Affairs के लिए परेशान नहीं होगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सर्जियो मेंडेस का निधन हुआ है, वे कौन थे? सर्जियो मेंडेस ये ब्राजील के एक संगीतकार थे और अभी इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये थे सर्जियो मेंडेस, ये ब्राजील के एक संगीतकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक राज सिगडेल ने किस देश के सेना अध्यक्ष के रूप में शपथ ली है? तो अशोक राज सिगडेल, ये हैं अशोक राज सिगडेल, इन्होंने नेपाल के सेना अध्यक्ष के रूप में शपथ ली। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब नेपाल, तो ये है मैप में नेपाल। नेपाल की कैपिटल क्या है? काठमांडू। नेपाल की करेंसी क्या है? नेपाली रुपया। नेपाल के प्राइम मिनिस्टर हैं केपी शर्मा ओली और नेपाल के प्रेसिडेंट हैं रामचंद्र पौडेल। ये हैं रामचंद्र पौडेल, इन्होंने ही सेना अध्यक्ष को शपथ दिलाई है। अच्छा, नेपाल कल ही मैंने आपको बताया एक सौ एक में सदस्य के रूप में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल हो गया है। और ये जो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन है इसका हेडक्वार्टर कहाँ बताया था मैंने आपको? गुरुग्राम में। और ये है क्या? कर्क रेखा और मकर रेखा। कर्क रेखा यानी कि साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, मकर रेखा यानी कि साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश। इन दोनों के बीच में जितने भी देश हैं उनमें सनलाइट सबसे ज़्यादा पड़ती है। इसी सनलाइट का सोलर एनर्जी के रूप में यूज करने के लिए ये गठबंधन बना, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन, और अब इसमें एक सौ एक में सदस्य के रूप में नेपाल शामिल हो गया है। अच्छा, नेपाल पर्यटन बोर्ड ने सतत पर्यटन के लिए पीएटीए गोल्ड अवार्ड जीता। भारत और नेपाल ने मुनाल उपग्रह के प्रक्षेपण के लिए समझौता किया। मिस नेपाल वर्ल्ड 2024 का खिताब आसमा कुमारी केसी ने जीता। भारत ने नेपाल की जल विद्युत परियोजना के लिए 5000 करोड़ रुपए मंजूर किए हैं। बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास शांति प्रयास फोर ये नेपाल में शुरू हुआ। नेपाल के तमांग समुदाय ने सोनम लोसार के अवसर पर नया साल मनाया और नेपाल अगले 10 वर्षों में भारत को 10,000 मेगावाट बिजली का निर्यात करेगा। अच्छा, भारत और नेपाल के बीच में कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है? सूर्य किरण नाम की डिफेंस एक्सरसाइज इंडिया और नेपाल के बीच में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में 80% आरक्षण के साथ जनजातीय विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा? तो ये महाराष्ट्र के नासिक में स्थापित किया जाएगा। इसमें 80% सीट जनजातीय लोगों के लिए रिजर्व रहेंगी। तो ये 80% आरक्षण के साथ जनजातीय विश्वविद्यालय महाराष्ट्र के नासिक में स्थापित किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब महाराष्ट्र, तो ये है मैप में महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की कैपिटल क्या है? मुंबई। महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर कौन है? एकनाथ शिंदे। और महाराष्ट्र की गवर्नर कौन है? सीपी राधाकृष्णन। अच्छा, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने महाराष्ट्र में विश्व शांति बुद्ध विहार का उद्घाटन किया। यूनिफाइड पेंशन स्कीम यानी कि जो नई पेंशन स्कीम आई है यूपीएस, इसको लागू करने वाला पहला राज्य महाराष्ट्र बना है। एडीबी ने महाराष्ट्र को स्वास्थ्य सेवा को बढ़ावा देने के लिए 500 मिलियन डॉलर का ऋण देने का दावा किया। महाराष्ट्र ने कारागार एवं सुधार सेवा विधेयक को मंजूरी दी। छत्रपति शिवाजी महाराज का हथियार बाघ नख ये लंदन से मुंबई लाया गया। महाराष्ट्र सरकार ने मुख्यमंत्री युवा कार्य प्रशिक्षण योजना शुरू की और महारेरा के अध्यक्ष के रूप में मनोज सोनिक को नियुक्त किया गया। अच्छा, महाराष्ट्र में उजानी बांध है, जायकवाड़ी बांध है, कोयना बांध है, नावेगांव, नागजीरा, सह्याद्री, मेलघाट, तड़ोबा और अंधेरी बोर टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र महासभा का उनासीवां सत्र कहाँ शुरू हुआ है? तो ये न्यूयॉर्क में शुरू हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। और इसमें भारत की तरफ से हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर ने पार्टिसिपेट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने सिंगापुर साहित्य पुरस्कार जीता? तो ये प्रशांति राम ने जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, प्रशांति राम। इनकी एक लघु कथा है नाइन यार्ड साड़ीज, ये इन्होंने 2023 के लास्ट में लिखी थी और इसी की वजह से इनको सिंगापुर साहित्य पुरस्कार मिला है। ये हैं प्रशांति राम और ये इनकी लघु कथा है, इसी की वजह से इनको सिंगापुर साहित्य पुरस्कार मिला है। अच्छा, पेरिस के ग्रेबिन म्यूजियम ने भारतीय अभिनेता शाहरुख खान के सम्मान में गोल्डन कॉइन जारी किया। राहाब अल्लाना को फ्रांसीसी सरकार द्वारा सम्मानित किया गया। आईओसी द्वारा अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक ऑर्डर पुरस्कार से अभिनव बिंद्रा को सम्मानित किया गया। रिगोबर्टा मेंचू तुम ने गांधी मंडेला पुरस्कार जीता। ओमन चांडी लोक सेवक पुरस्कार से राहुल गांधी को सम्मानित किया जाएगा। सुदर्शन पटनायक ने इंटरनेशनल सैंड स्कल्पचर चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता। शिव शंकरी को डॉक्टर सी नारायण रेड्डी साहित्य पुरस्कार मिला है और के चोकलिंगम को प्रतिष्ठित हंस वॉन हेंटिंग पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और किस देश ने ऐतिहासिक असैन्य परमाणु ऊर्जा समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो आपको पता है अभी अबू धाबी के प्रिंस भारत आए थे और तभी अपने देश भारत और यूएई ने ऐतिहासिक असैन्य परमाणु समझौते पर हस्ताक्षर किए। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अबू धाबी के अभी किंग आए थे इंडिया, उसी टाइम भारत और यूएई के बीच ये समझौता हुआ है। अब यूएई, तो ये है मैप में यूएई, यूएई कैपिटल क्या है? Abu Dhabi. UAE currency क्या है? यूएई दिरहम। और यूएई के प्रेसिडेंट कौन है? मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान। अच्छा, 24 में मदर टेरेसा अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार दुबई में आयोजित किए गए। महिला टी ट्वेंटी विश्व कप बांग्लादेश से यूएई में स्थानांतरित हुआ। यूएई ने विश्व के पहले थ्री डी प्रिंटेड एब्रा का परीक्षण अभियान शुरू किया। संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई की राजधानी अबू धाबी में एक सड़क का नाम भारतीय मूल के चौरासी वर्षीय डॉक्टर, डॉक्टर जॉर्ज मैथ्यूज के नाम पर रखा गया। भारत और यूएई ने नौसेना प्रशिक्षण सहयोग बढ़ाया और भारत और यूएई ने स्थानीय मुद्रा निपटान प्रणाली शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पैंतालीसवां फिडे शतरंज ओलंपियाड कहाँ शुरू हुआ है? तो ये हंगरी की कैपिटल बुडापेस्ट में शुरू हुआ। कहाँ पे? हंगरी की कैपिटल बुडापेस्ट में पैंतालीसवां फिडे शतरंज ओलंपियाड शुरू हुआ है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब हंगरी, तो मैप में देखो ये है हंगरी। हंगरी की कैपिटल क्या है? बुडापेस्ट। हंगरी की करेंसी क्या है? हंगेरियन फॉरेंट। और हंगरी के प्रेसिडेंट कौन है? तमास सुल्योक। कौन है? तमास सुल्योक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने अतिथि अभिनेत्री के लिए क्रिएटिव आर्ट्स एमी पुरस्कार जीता? तो ये जेमी ली कर्टिस ने जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं जेमी ली कर्टिस, इन्होंने अतिथि अभिनेत्री के लिए क्रिएटिव आर्ट्स एमी पुरस्कार जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने अपना सबसे बड़ा नौसैनिक अभ्यास ओशन 2024 शुरू किया है? तो अभी रूस ने अपना सबसे बड़ा नौसैनिक अभ्यास ओशन 2024 शुरू किया। इसमें देश के सभी पांच बेड़े शामिल हुए हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब रूस, तो ये है मैप में रूस। रूस की कैपिटल क्या है? मॉस्को। रूस की करेंसी क्या है? रशियन रूबल। और रूस के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? व्लादिमीर पुतिन। अच्छा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को रूस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान the Order of Saint Andrews the Apostle प्रदान किया गया। रूस के उपग्रह के टूटने से इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन और अंतरिक्ष यात्रा को खतरा बढ़ा है। रूस भारत का शीर्ष तेल आपूर्तिकर्ता बना है।
ब्रिक्स गेम्स 2024 का आयोजन रूस में किया गया। रूस के राष्ट्रपति 24 साल के बाद अभी नॉर्थ कोरिया गए थे। रूस तालिबान को आतंकवादी सूची से हटाएगा। और रूस के एक अंतरिक्ष यात्री हैं ओलेग कोनोनेंको, इन्होंने अंतरिक्ष में सबसे अधिक समय तक रहने का रिकॉर्ड बनाया। ये 1000 दिन तक अंतरिक्ष में रहे। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय के स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2024 में कौन सा शहर शीर्ष पर रहा, तो सूरत टॉप पर रहा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। लिखने से इतनी अच्छे से चीज़ें याद होती हैं कि आप सोच नहीं सकते। इसलिए जो भी क्वेश्चन के बारे में जितना भी फैक्ट आपको याद है आप लिख दो, फिर आप उनको कभी भूलोगे नहीं। ये हैबिट आप बनाओ कि जो क्वेश्चन मैं पूछता हूँ अगर आंसर नहीं भी पता है तो गूगल पर सर्च करके आंसर लिखो, लेकिन आंसर लिखो। मैं ही नहीं, अगर आपसे कोई भी कभी भी कोई क्वेश्चन पूछे, आंसर अगर आपको नहीं पता है ना तो गूगल सर्च करो और उसका आंसर पता करो और फिर उसे लिखो। लिख दोगे ना तो फिर उसे कभी भूलोगे नहीं। इसलिए मैं बोलता हूँ कि क्वेश्चन का आंसर आप जरूर लिखा करो और जितना ज़्यादा डिटेल में लिख सकते हो उतना ज़्यादा डिटेल में लिखो। ये जनवरी 2024 से जुलाई 2024 तक के Current Affairs का पीडीएफ है। इसमें 1761 क्वेश्चन है। इस पीडीएफ को मैंने खुद बनाया है। इसको आप हमारे Telegram चैनल से डाउनलोड कर सकते हो। Telegram पे आपको NEXT EXAM सर्च करना है और आपको Telegram चैनल मिल जाएगा। वहां पे आपको एक सिंगल क्लिक में ये पीडीएफ आपके मोबाइल में सेव हो जाएगी। अब आपके लिए रिवीजन की क्वेश्चन। अभी रणधीर सिंह एशियाई ओलंपिक परिषद के पहले भारतीय अध्यक्ष बने। मिशेल बार्नियर को फ्रांस का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया। भारत दुनिया में सबसे बड़ा प्लास्टिक प्रदूषक बनकर उभरा है। भारत की दूसरी परमाणु पनडुब्बी आईएनएस अरिघात को विशाखापट्टनम में भारतीय नौसेना में शामिल किया गया। 7 सितंबर को ब्राजील का स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। श्रीलंका ने भारत सहित 35 देशों को वीजा मुक्त प्रवेश की अनुमति दी। अच्छा, अभी एक रिपोर्ट आई है कि पिछले 8 मंथ में यानी कि जनवरी से लेके अगस्त तक श्रीलंका का जो पर्यटन का सबसे बड़ा सोर्स है वो भारत बन के उभरा है। अच्छा, सांस्कृतिक उत्सव कसुर रिवाज ये जम्मू कश्मीर में संपन्न हुआ। सत्य प्रकाश सांगवान को पेरिस 2024 पैरालंपिक में सेव डी मिशन नामित किया गया। और पेरिस 2024 पैरालंपिक में सबसे ज्यादा मेडल किसने जीते हैं? चाइना ने जीते हैं। अच्छा, मनीष कुमार गुप्ता को अरुणाचल प्रदेश का मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है।
ताहिर जमान को पाकिस्तान की हॉकी टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया गया। सुपर टाइफून यागी ने चीन में दैनिक जीवन अस्त व्यस्त किया। चीन, वियतनाम, इन सब एरिया में जो ये यागी तूफान है इसका सबसे ज़्यादा इफेक्ट पड़ा है। एक क्वेश्चन यहाँ से और बन सकता है कि इसका ये जो नाम है यागी, ये नाम किसने दिया है? ये नाम दिया है जापान ने। अच्छा, एरेना सबालेंका ने पहली बार अमेरिकी ओपन का खिताब जीता है और जैनिक सिनर ने पुरुष एकल खिताब जीता है। हिमाचल प्रदेश सरकार ने मुख्यमंत्री सुख शिक्षा योजना को मंजूरी दी। मध्य प्रदेश सरकार ने वृंदावन ग्राम योजना और गीता भवन परियोजना का अनावरण किया। हुरून इंडिया रिच लिस्ट के अनुसार अरबपतियों की संख्या के मामले में न्यूयॉर्क टॉप पर रहा। बीपीसीएल ने बिहार में ड्रोन आधारित वन रोपण परियोजना शुरू की। आईआईटी गुवाहाटी ने विमान शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए एयरबस के साथ साझेदारी की। और आईआईटी से रिलेटेड एक क्वेश्चन और याद रखो, आईआईटी दिल्ली का भी एक नया कैंपस खोला है। कहाँ खोला है? अबू धाबी में। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने लखनऊ में सशस्त्र बल उत्सव का उद्घाटन किया और अभी ग्रेटर नोएडा में सेमिकॉन इंडिया का उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी ने किया है। पश्चिम बंगाल विधानसभा में एंटी रेप बिल पास हुआ। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, कौन 101 में सदस्य के रूप में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल हुआ? आज भी इसी वीडियो में मैंने आपको बताया है, चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर NEXT EXAM सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम, फेसबुक और एक्स पर Indresh RC सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। NEXT EXAM always with you. Thanks for watching.